नमस्ते विद्यार्थियों, जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत हम आठवीं कक्षा के इतिहास विषय के चौथे अध्याय, जिसका नाम है उपनिवेशवाद और आदिवासी समाज। विद्यार्थियों, इस चैप्टर पर मैं एक वीडियो आपको उपलब्ध करा चुका हूँ और आपके समक्ष ये दूसरा वीडियो है, जिसमें हम अपने झारखंड राज्य के धरती धरती आबा, जिनको हम बिरसा भगवान भी कहते हैं, तो उनसे जुड़ा एक बहुत बड़ा विद्रोह, जिसे बिरसा मुंडा का उलगुलान कहा जाता है। तो विद्यार्थियों, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं बिरसा मुंडा का उलगुलान। तो ये बिरसा मुंडा का उलगुलान कब हुआ था, हम झारखंड राज्य के सभी बच्चों को इसकी जानकारी ज़रूर होनी चाहिए। हमें अपने इतिहास की जानकारी अवश्य होनी चाहिए कि हमारे राज्य में कौन से स्वतंत्रता सेनानी हुए जिन्होंने अंग्रेज़ों से और दूसरी सामंतवादी शक्तियों से लड़ाई की थी। तो हम उन्हें नहीं भूल सकते, हम उन्हें याद करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो विद्यार्थियों, मैं बता दूं कि वर्ष अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ में बिरसा मुंडा के नेतृत्व में मुंडा विद्रोह हुआ था। तो मुंडा विद्रोह का जो मूल क्षेत्र था वो छोटा नागपुर क्षेत्र ही था और ये काफ़ी चर्चित विद्रोह है। समूचे भारत के इतिहास में भी यदि हम देखेंगे तो बिरसा का उलगुलान कोई सामान्य घटना नहीं है। तो विद्यार्थियों, इस विद्रोह की शुरुआत मुंडा जनजाति की जो पारंपरिक भूमि व्यवस्था, जिसको हम लोग खूंटकट्टी कहते हैं, तो उसे परिवर्तित करके अंग्रेजों ने जमींदारी व्यवस्था लाने का प्रयास किया था। तो इसके लिए असंतोष जाग रहा था झारखंड क्षेत्र में, छोटा नागपुर क्षेत्र में, और उसी असंतोष का कारण था बिरसा का उलगुलान। तो विद्यार्थियों, आप देख सकते हैं बिरसा का उलगुलान जो है वो शोषण के खिलाफ उलगुलान था। बिरसा का उलगुलान अपने हकों के लिए था। बिरसा का उलगुलान झूठ और फरेब के खिलाफ था। बिरसा का उलगुलान ब्रितानी और सामंती व्यवस्था के खिलाफ एक जंग था। ठीक है विद्यार्थियों, तो सच पूछिए तो बिरसा आंदोलन का जो एक आर्थिक उद्देश्य था वो दीकू जमींदार यानी कि गैर आदिवासी जमींदार जो हैं उन लोगों के द्वारा आदिवासियों की जो हथियाई हुई भूमि थी, छीनी छपटी हुई जो भूमि थी, उसे पुनः वापस करने का, वापस लेने का एक प्रयास था।
ठीक है विद्यार्थियों, तो आगे आप देखते जाइए, इसी प्रकार से आपको समझ में आएगा। तो मैंने आपको पहले भी बताया कि बिरसा मुंडा का जो उलगुलान है उसका संबंध अठारह सौ निन्यानवे सन 1900 ईस्वी से है, जिसमें कि मुंडाओं का विद्रोह हुआ था और जो तत्कालीन छोटनागपुर क्षेत्र, जिसे आज हम झारखंड के नाम से जानते हैं, एक महत्वपूर्ण विद्रोह के रूप में जाना जाता है। विद्यार्थियों, आप ये भी जानना चाहेंगे कि उलगुलान का मतलब क्या होता है, तो मैं बताता हूँ विद्यार्थियों। और ये भी मैं बताता हूँ कि इस विद्रोह का कारण जो है वो मुंडाओं के पारंपरिक खुटकट्टी व्यवस्था। विद्यार्थियों, खुटकट्टी व्यवस्था क्या होती है कि जो व्यक्ति भूमि जो है तैयार करता है, आपको पता होना चाहिए कि झारखंड क्षेत्र जो है वो घने जंगलों से घिरा हुआ है और इन घने जंगलों में खेती का काम करना कोई आसान नहीं है। तो इन्हीं आदिवासियों ने अपने बाहुबल से, अपने मेहनत से जो है ज़मीन तैयार किया और ज़मीन तैयार करने में इन लोगों को हजारों वर्षों का समय लगा। इन लोगों ने जानवरों के साथ संघर्ष किया और शेर, भालुओं और हाथियों के बीच रह करके इन लोगों ने अपनी ज़मीन तैयार की और उस ज़मीन को छीनता हुआ, लूटता हुआ देखना कोई भी आदिवासी शायद स्वीकार नहीं करेगा। तो ये उलगुलान तो होना ही था विद्यार्थियों। तो चलिए हम लोग इसी तरह से आगे बढ़ते हैं और हम लोग शुरुआत करते हैं आपके पाठ्य पुस्तक के पृष्ठ संख्या बावन पे चलिए। तो विद्यार्थियों देखिए, यहाँ पे पेज नंबर बावन पे है बिरसा मुंडा का उलगुलान। ठीक है, आप यहाँ देखिए, हम लोग शुरुआत करते हैं उनके जन्म से, जन्म से। ठीक है, तो बिरसा का जन्म जो है 15 नवंबर 1875 ईस्वी को चलकत नामक गांव में हुआ। तो विद्यार्थियों, चलकत नामक गांव जो है आज झारखंड राज्य के खूंटी जिले में है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इनके पिता का नाम सुगना मुंडा और माँ का नाम कर्मी मुंडा था। ठीक है, तो इनकी जो है पारिवारिक पृष्ठभूमि जो है उसको भी समझना हम विद्यार्थियों का फर्ज है, हम जानना चाहिए हम लोगों को। आगे बढ़ते हैं। सुगना मुंडा का परिवार गरीब था। विद्यार्थियों, अधिकांशतः जंगलों पहाड़ों में रहने वाले हमारे आदिवासी समुदाय के लोग गरीब ही हैं और उनको हम लोग धनी वर्ग के अंतर्गत नहीं समझ सकते हैं, नहीं देख सकते हैं। तो सुगना मुंडा का परिवार गरीब था। गांव में और भी ढेर सारे बहुत सारे गरीब परिवार रहते थे।
आगे विद्यार्थियों, बिरसा का बचपन भेड़ बकरियाँ चराते, बांसुरी बजाते और स्थानीय अखाड़ों में नाचते गाते बीता था। कहने का मतलब यह है कि इनको ज़्यादा देश दुनिया से मतलब नहीं था। और सच पूछिए तो जंगली क्षेत्र में रहने वाले जो हमारे हमारे भाई हैं, उन लोगों को बाहरी दुनिया के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं होती है जब तक कि वे कहीं बाहर नहीं जाएँगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं विद्यार्थियों। उनकी परवरिश मुख्य रूप से बोहोंडा के आसपास के जंगलों में हुई। ये बोहोंडा कहाँ है आसपास, कौन सा जगह है विद्यार्थियों? ये भी खूंटी जिले में ही है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। गरीबी से लाचार बिरसा के पिता को काम की तलाश में जगह-जगह भटकना पड़ता था। आज भी आदिवासियों को यदि आप देखें तो भूमि जो है जितना उपलब्ध है वो बहुत सारी कृषि भूमि जो है वो कृषि योग्य है भी नहीं, तो ऐसी स्थिति में हमें, हम आदिवासी परिवार के जो लोग हैं उनको काम की तलाश में इधर-उधर जाना ही पड़ता है और जाते हैं। <laughs> लड़कपन में ही बिरसा ने अतीत में हुए मुंडा विद्रोहों की कहानियाँ सुन ली थी। ये सही बात है, क्योंकि मुंडा विद्रोह की जब हम लोग बात करते हैं तो सिर्फ हम लोग बिरसा मुंडा के उलगुलान से ही शुरुआत नहीं कर सकते हैं। आदिवासियों का संघर्ष बहुत पुराना है। इतिहास में भले उसका कोई स्थान ना हो या नाम ना मिले, लेकिन उन लोगों ने बराबर अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ी है। तो बिरसा मुंडा जो हैं वो लड़कपन से ही बिरसा अपने अतीत में जो विद्रोह की जो कहानियाँ हैं उनको सुनी थी। उन्होंने कई बार समुदाय के सरदारों यानी कि मुखियाओं को विद्रोह का आह्वान करते देखा था। तो ये भी स्वाभाविक है, जब कोई समुदाय में कोई ऐसा आह्वान होता है, किसी तरह का कोई विद्रोह का आह्वान होता है, तो जो छोटे बच्चे हैं उनको भी ये सब देखने का मौका तो मिलता ही है। तो आगे है विद्यार्थियों, बिरसा के समुदाय के लोग ऐसे स्वर्ण युग की बात किया करते थे जब मुंडा लोग दीकुओं के उत्पीड़न से उत्पीड़न से पूरी तरह आज़ाद थे। तो बिरसा मुंडा जिस समुदाय के थे तो उसमें जो उनके पूर्वज लोग थे, पहले के जो लोग थे, वो लोग बताते थे कि पहले हम लोग दीकुओं के उत्पीड़न से पूरी तरह से आज़ाद थे। सरदारों का कहना था कि एक बार फिर उनके समुदाय के परंपरागत अधिकार बहाल हो जाएँगे। वे खुद को इलाके के मूल निवासियों का वंशज मानते थे और अपने ज़मीन की लड़ाई लड़ रहे थे। वे लोगों को याद दिलाते थे कि उन्हें अपना साम्राज्य वापस पाना है। स्वाभाविक है।
आगे विद्यार्थियों, अपनी किशोरावस्था में जब एडोलसेंट एज के हो गए, पंद्रह सोलह साल के बिरसा मुंडा, तो अपनी किशोरावस्था में बिरसा जिन विचारों के संपर्क में आए उनसे वे काफ़ी गहरे तौर पर प्रभावित थे। बिरसा का आंदोलन आदिवासी समाज को सुधारने का आंदोलन था। तो बिरसा मुंडा को हम बिरसा भगवान क्यों कहते हैं, इसके पीछे भी कई कारण हैं विद्यार्थियों, जो अभी आप देखेंगे। तो उन्होंने मुंडाओं से आह्वान किया कि वे शराब पीना छोड़ दें। माने एक प्रकार से उन्होंने जो है सामाजिक रूप से जो सामाजिक ताना बाना है उसमें भी परिवर्तन लाने का उन्होंने प्रयास किया और समाज सुधार के कार्य भी उन्होंने किए हैं। तो उन्होंने मुंडाओं से आह्वान किया कि वे शराब पीना छोड़ दें, गांव को साफ रखें, डायन और जादू टोने यानी कि विच क्राफ्ट और सोसरी जो है उसमें विश्वास ना करें। विद्यार्थियों, विच क्राफ्ट और सॉसरी की बात हम विशेष रूप से अब नागरिक शास्त्र जब मैं पढ़ाऊंगा तो उसमें आपको बताऊंगा। और ये चीज़ें ग्रामीण क्षेत्रों में हैं, कुछ-कुछ शहरी क्षेत्रों में भी हैं, जो आपको देखने को मिलता भी होगा, सुनते भी होंगे आप लोग। बिरसा ने मिशनरियों और हिंदू जमींदारों का भी लगातार विरोध किया। वह उन्हें बाहर का मानते थे जो मुंडा जीवन शैली को नष्ट कर रहे थे। ठीक है विद्यार्थियों, आप समझ रहे होंगे। आगे है अठारह सौ पंचानवे में बिरसा ने अपने अनुयायियों से आह्वान किया, यानी उनके जो फॉलोअर्स थे, जो उनकी बात मानते थे, उनसे आह्वान किया कि वे अपने गौरवपूर्ण अतीत को पुनर्जीवित करने के लिए संकल्प लें। उस काल्पनिक युग में मुंडा अपने बिरादरियों और रिश्तेदारियों का खून नहीं बहाते थे, वे ईमानदारी से जीते थे। बिरसा चाहते थे कि लोग एक बार फिर अपनी ज़मीन पर खेती करें, एक जगह टिक कर रहें और अपने खेतों में काम करें। आगे विद्यार्थियों, अंग्रेजों को बिरसा आंदोलन के राजनीतिक उद्देश्यों से बहुत ज़्यादा परेशानी थी। बिल्कुल, ये सबसे महत्वपूर्ण बात है कि बिरसा जो बात अपने लोगों को बोल रहे थे तो उसके पीछे जो है एक जो अंग्रेजों को एक डर था, अंग्रेजों को क्या डर था वो आप सुनिए विद्यार्थियों। यह आंदोलन मिशनरियों, महाजनों, हिंदू भूस्वामियों और सरकार को बाहर निकालकर बिरसा के नेतृत्व में मुंडा राज स्थापित करना चाहता था। तो विद्यार्थियों देखिए, कई लोग मुंडा से, बिरसा मुंडा से से डरे हुए थे। कौन लोग? मिशनरियाँ, जो ईसाई मिशनरियाँ हैं, है ना, वो क्षेत्र में अपने धर्म का भी प्रचार करते थे। हालांकि वो आ, किसी न किसी रूप में वो लोग शिक्षा भी दे रहे थे, शिक्षा का प्रचार प्रसार भी हो रहा था, लेकिन बावजूद उसके कई जगहों पे मिशनरियों का वर्चस्व बढ़ रहा था और जो आदिवासी समुदाय के जो लोग थे, जो मूल लोग थे, जो मूल धर्म को मानने वाले लोग थे, उनका वर्चस्व धीरे धीरे कम हो रहा था। क्यों? इसके पीछे कारण यह था कि ईसाई मिशनरियों के ऊपर ब्रिटिश शासन की शक्ति काम कर रही थी। दूसरा था महाजनों और हिंदू भूस्वामियों। विद्यार्थियों, एक बात जान लीजिए कि महाजन हो या हिंदू भूस्वामी जो लोग थे, जो लैंडलॉर्ड जो लोग थे, तो ये लोग किसी न किसी रूप में राजस्व की राशि, पैसा जो है अंग्रेजों तक पहुंचाते थे, तो अंग्रेज इनसे खुश थे, ठीक है। और तीसरा है सरकार, सरकार यानी कि ब्रिटिश सरकार। तो इन सबों को बाहर निकालना चाहते थे और मुंडा राज स्थापित करना चाहते थे। आगे है, जब आंदोलन फैलने लगा तो अंग्रेजों ने सरल कार्रवाई का फैसला लिया। उन्होंने अठारह सौ पंचानवे में बिरसा को गिरफ्तार किया और दंगे फसाद के आरोप में दो साल की सजा सुनाई। ये कोई छोटी मोटी बात नहीं विद्यार्थियों, किसी के भी जीवन में दो साल कैद की सज़ा बड़ी सज़ा हो सकती है और होती है। आगे है, अठारह सौ संतानवे में जेल से लौटने के बाद बिरसा समर्थन जुटाते हुए गांव-गांव घूमने लगे, यानी कि जेल से निकलने के बाद भी उन्होंने अपने आंदोलन को रोका नहीं। उन्होंने लोगों को उकसाने के लिए परंपरागत प्रतीकों और भाषा का इस्तेमाल किया। वे आह्वान कर रहे थे कि उनके नेतृत्व में साम्राज्य की स्थापना के लिए दिकुओं को तबाह कर दें। विद्यार्थियों, आप अपने जेसीईआरटी पाठ्य पुस्तक के पेज नंबर तिरपन पे आप देखिए, ये जित जो भी मैं पाठ्य सामग्री यहाँ आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ, ये सारी चीज़ें आपके पाठ्य पुस्तक में है। तो बिरसा ने क्या आह्वान किया कि जो है अपने साम्राज्य की स्थापना के लिए, यानी कि मुंडा राज की स्थापना के लिए दिकुओं को क्या कर दो, तबाह कर दो, है ना। मतलब दिकुओं का मतलब क्या है, ऐसे लोगों से, ऐसे दुष्ट लोगों से है जो कि आदिवासियों की जमीन को हड़प के बैठे हुए थे। इसका मतलब ये नहीं है कि अच्छे लोगों को भी तबाह कर दो, ऐसा नहीं। जो बुरे लोग थे उन लोगों को तबाह करो, है ना। आगे विद्यार्थियों, बिरसा के अनुयायी दीकू और यूरोपीय सत्ता के प्रतीकों को निशाना बनाने लगे। उन्होंने थाने और चर्चों पर हमले किए और महाजनों और जमींदारों की संपत्तियों पर धावा बोल दिया। विद्यार्थियों, एक बात मैं बता देता हूं कि 24 दिसंबर 1899 को पूरे योजनाबद्ध तरीके से विरोध हुआ था। चक्रधरपुर, खूंटी, तोरपा, कर्रा, बसिया, तमाड़, उलीहातू एक साथ मिशनरियों पर हमले हुए थे और साथ ही साथ थानों पर भी हमले हुए थे।
उस वक्त जो रांची के डिप्टी कमिश्नर थे ना विद्यार्थियों, उनको इस विद्रोह को दबाने के लिए भेजा गया था। सात जनवरी 1900 को खूंटी पर हमला हुआ था। ठीक है, अंग्रेज गोलियाँ चलाने पर उतारू थे और लोग शहीद हो रहे थे। औरतें, बच्चे, सारे लोग जो है इस विद्रोह में मारे जाने लगे। तो विद्यार्थियों, आप अपने राज्य के इतिहास को कभी मत भूलिएगा। ये हमारे राज्य के इतिहास का एक गौरवपूर्ण क्षण है, एक गौरवपूर्ण पीरियड है, इसको याद रखना होगा। तो हर आंदोलन में विद्यार्थियों यही होता है, कोई ना कोई दुष्ट व्यक्ति होता है जो कि प्रतिपक्षी का साथ देता है, है ना। तो कुछ लोगों ने इनाम के लालच में तीन फरवरी 1900 को सिंहभूम के यानी चाईबासा के जो डिप्टी कमिश्नर थे उनके हाथों में बिरसा मुंडा को सौंप दिया और बिरसा को रांची जेल भेज दिया गया। और आगे क्या होता है विद्यार्थियों, 9 जून 1900 ईस्वी को जेल में ही बिरसा का देहांत हो गया। और सच पूछिए तो ऐसा भी कहा जाता है कि अंग्रेजों ने उनको जहर देकर मार दिया। हालाँकि ये बातें हमारे जेसीईआरटी के पाठ्यपुस्तक में नहीं लिखी हुई है। जेसीईआरटी के पाठ्यपुस्तक में तो ये लिखी हुई है कि उनको जो है हैज़ा हो गया था। अब 25 साल का एक युवक जो कि जेल में बंद है, है ना, अकेला उसी को हैज़ा होता है और वही हैज़ा से मर जाता है, है ना। सन अठारह सौ पचहत्तर में जन्म होता है और 1900 में मृत्यु हो जाती है। तो चलिए विद्यार्थियों आगे देखिए बिरसा का आंदोलन कैसे महत्वपूर्ण था। बिरसा तो नहीं रहे, लेकिन बिरसा का आंदोलन महत्वपूर्ण कैसे था, चलिए हम जानते हैं। सन 1900 में बिरसा की हैजे से मृत्यु हो गई और आंदोलन ठंडा पड़ गया। फिर भी आंदोलन दो मायनों में महत्वपूर्ण था। पहला, बिरसा के आंदोलन ने औपनिवेशिक सरकार को यानी कि कॉलोनियल गवर्नमेंट को यानी कि अंग्रेजों को यह सोचने के लिए मजबूर कर दिया कि वे ऐसे नियम कानून बनाएँ जिससे आदिवासियों की जमीन पर आसानी से कब्जा नहीं किया जा सके। विद्यार्थियों, यही कारण है कि बाद में चल करके छोटा नागपुर टीनेंसी एक्ट बना और संथाल परगना टीनेंसी एक्ट बना, और जो कि इसी आंदोलन के परिणाम स्वरूप बना। ठीक है, तो ये एक उपलब्धि है। और आगे क्या है, इसने एक बार फिर जता दिया कि अन्याय का विरोध करने और औपनिवेशिक शासन के विरुद्ध अपने गुस्से को अभिव्यक्त करने में आदिवासी सजग हैं। यानी कि जब अन्याय होगा, है ना, जब इनजस्टिस होगी तो उसका प्रोटेस्ट आदिवासी करेगा, आज भी करता है, है ना। अपने खास अंदाज में अपनी खास रस्मों और संघर्षों के प्रतीकों के जरिए इस काम को अंजाम दिया। तो विद्यार्थियों, इस वीडियो के माध्यम से मैंने बिरसा के उलगुलान के बारे में आपको सारी बातें बताने का प्रयास किया। और हमेशा एक बात आप याद रखिएगा कि जिस वक्त अत्याचार हो रहा था उस वक्त अंग्रेज आंख मूंदे बैठे थे। इसका बहुत बड़ा खमियाजा अंग्रेजों को भी भुगतना पड़ा था। सिर्फ बिरसा ही जो है शहीद नहीं हुए, उस आंदोलन में बहुत सारे अंग्रेज भी शहीद हुए और अंग्रेजी सेना के भी बहुत सारे लोग मारे गए थे। ठीक है, तो सन अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ का जो बिरसा का उलगुलान है, जिसको हम लोग मुंडा विद्रोह कहते हैं, ये न सिर्फ झारखंड बल्कि पूरे भारत के इतिहास में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है और आदिवासी समाज के लिए तो ये एक बहुत बड़ी घटना है, एक बहुत बड़ा आंदोलन है, एक बहुत बड़ा कृत्य है। तो ठीक है विद्यार्थियों, इस वीडियो में इतना ही। आगे मैं आपको उपनिवेशवाद और आदिवासी समाज के संदर्भ में बहुत कुछ और भी जानकारी देने वाला हूँ और आगे मैं कुछ प्रश्नोत्तर वीडियो भी आपको प्रस्तुत करूँगा। अभी के लिए इतना ही। आप टेक्स्ट बुक से जुड़े रहें और वीडियो को भी ध्यान से देखें। जय हिंद बच्चों, जोहार बच्चों।